तृतीय अध्याय प्रारंभ करते हैं। ओम गं गणपतये नमः। जय श्री राम, जय हनुमान। अथ तृतीय अध्याय प्रारंभम। श्री मार्कंडेय जी ने कहा, हे मुनियों, भगवान श्री नारायण ने भगवान शंकर से इस प्रकार समाधिस्थ होकर सब कुछ स्वयं देखने के लिए कहा। तब भगवान शिव उन्हीं के समक्ष योग मुद्रा को धारण करके ध्यानावस्थित हो गए। उस समय उनके सर्वांग से महाप्रकाशमय तपोतेज प्रकट होने लगा। वहां पर जो भी मुनिगण व अन्य उपस्थित थे, वे सभी भगवान शंकर भुवन भास्कर जैसे महा उग्रतेज पूर्ण शरीर को अवलोकन करने में सभी प्रकार से असमर्थ हो गए। ध्यानावस्थित होकर सर्वप्रथम भगवान शंभु ने आत्मा को देखा। उसके ज्योतिर्मय स्वरूप के अंतर्गत महाशक्ति योग माया श्री महालक्ष्मी संयुक्त परात्पर परब्रह्म परमेश्वर श्री सत्यनारायण का शुभ दर्शन प्राप्त किया, जो न स्थूल ही था और न सूक्ष्म ही था, एकमात्र अलौकिक और अपूर्व अनुपम था, अद्भुत आत्मा प्रकाश पूर्ण था। वह शुभ दर्शन सम्मिश्रित परम अद्भुत महायोगमय प्रकाश था। परब्रह्म और महाशक्ति का वह प्रकाश अवर्णनीय था। आत्मा नित्य आनंद रूप निरानंद है, एकार्णवमय परम शुद्ध है, इंद्रियों की पहुंच से परे है। मानो वह आत्मा एकमात्र निर्गुण है, परंतु सर्वदृष्टा है, सब कुछ तथा सबको देखने वाला है। परात्पर परब्रह्म परमेश्वर में गमन करने वाला आनंद स्वरूप है। कारण कि उस आत्मा में परात्पर परब्रह्म परमात्मा का और महाशक्ति का परम प्रकाश है। यदर्थ वह भी तेजोमय महाज्योति स्वरूप है, आत्मदर्शन योग है। भगवान शंभु ने उस शक्ति परब्रह्म को योग पूर्ण प्रणाम किया। द्वितीय योग दर्शन में भगवान श्री शंभु ने देखा कि यह समस्त अनंत ब्रह्मांड एकमात्र महान अंधकार पूर्ण परम शून्य था।
अनंत वर्षों के उपरांत सृष्टि सृजन काल आया। उस समय सर्वप्रथम ओम प्रणव सुनाई पड़ा। उपरांत वह प्रणव ओम के रूप में साकार हुआ और वह ज्योतिर्मय महान प्रकाशमान हो गया। उसी प्रणव स्वरूप ओम के अंतर्गत महायोगेश्वर भगवान परब्रह्म परमेश्वर और महाशक्ति पराम्बा महायोगेश्वरी दोनों ही सर्व श्रृंगारमय अर्धनारी नटेश्वर स्वरूप में, अर्थात आधे अंग में महाशक्ति और आधे अंग में परब्रह्म का शुभ दर्शन प्राप्त हुआ। अपूर्व महाप्रकाश की रश्मि पूर्ण किरणवलियों ने पूर्व के संपूर्ण घनघोर अंधकार को समाप्त कर दिया। भगवान शंभु ने नतमस्तक होकर उनके चरण कमलों में प्रणाम किया। जब पुनः देखा तो वे महाप्रभु शंख चक्र गदा पद्मधारी चतुर्भुज स्वरूप में और महाशक्ति भी शंख चक्र गदा पद्मधारी चतुर्भुज स्वरूप में दिखाई पड़ी। उसी प्रणव स्वरूप ओम के ही अंतर्गत इन युगल स्वरूप योग निद्रा स्वरूपा प्रकृति योग महामाया श्री महालक्ष्मी जी का और काल महापुरुष परात्पर परब्रह्म परमेश्वर भगवान श्री महाविष्णु सत्यनारायण का शुभ दर्शन प्राप्त हुआ। उन युगल महामूर्ति का सर्वांगमय श्रृंगार अनुपम था और उनका वह स्वरूप महायोग गम्य पूर्ण महायोगमय पूर्णतः परम अलौकिक था। महान मनोहारी महान अद्भुत था। कोटि सूर्य पतिकाशः और कोटि चंद्र पतिकाशः का वह महा अलौकिक योग पूर्ण महाप्रकाश महान अनुपम था। भगवान श्री शंभु ने नतमस्तक होकर उन युगल मूर्ति के चरण कमलों में योगमय प्रणाम किया। प्रणाम उपरांत भगवान श्री शंभु ने देखा कि प्रणव स्वरूप ओम ने ऊपर की ओर एक महाप्रकाश प्रवाहित किया, जो उन युगल मूर्ति से ही निकला हुआ महाप्रकाश था। विलक्षण ज्योतियों की रश्मियों के प्रकाश से परिपूर्ण वह महाबिंब ऊपर जाकर सूर्य के रूप में महाप्रकाश करने लगा। योग महामाया श्री महालक्ष्मी के नेत्रों से एक महान योगमय परम अद्भुत प्रकाश निकला, जो मध्य भाग में स्थित होकर अपूर्व प्रकाशमय स्वर्ण का महाअंड जैसे प्रदर्शित होने लगा।
और महाविशाल महानंद पूर्ण शब्द के साथ वह अंड फूटकर तीन विभागों में विभक्त हो गया, जिससे आकाश और महापाताल तथा मध्य का भाग पृथ्वीवत समस्त जलमय सा प्रदर्शित होने लगा। भगवान भुवन भास्कर सूर्यदेव आकाश में शोभायमान होने लगे, जिनका प्रकाश किरण रूप में जल के समस्त भागों में पड़ रहा था। भगवान शंभु ने देखा कि वह प्रणव स्वरूप ओम सूर्य महामंडल हो गया और भगवान श्री Satyanarayan सूर्य के आत्मा स्वरूप प्रदर्शित होने लगे तथा महाशक्ति श्री महालक्ष्मी जी भगवान श्री Satyanarayan की आत्मा स्वरूप प्रदर्शित होने लगी। भगवान श्री शंभु ने उन युगल महायोगेश्वर के उस महायोग गम्य स्वरूप के चरण कमलों में नतमस्तक होकर प्रणाम किया। आकाश स्थित सूर्यमंडल के अंतर्गत शोभायमान भगवान श्री Satyanarayan तथा महायोग माया श्री लक्ष्मी जी के नेत्रों से दो महाज्योतिर्मय प्रकाश पुंज निकले। उसमें से एक तो भगवान अग्निदेव के रूप में नीचे की तरफ आकर उस महाजल में लीन हो गया। दूसरा महातेज भगवान पवन देव के रूप में ऊपर को जाकर महाआकाश में लीन हो गया। भगवान श्री शंभु ने आत्मयोग के उस महादर्शन में देखा कि सूर्य मंडला अंतर्गत शोभायमान महाप्रभु श्री Satyanarayan के वरद मुद्रामय कर कमल से एक ही साथ तीन महातेज प्रकट होकर नीचे की तरफ आकर महाजल के ऊपर स्थित हुए, जिससे शेष शैया पर शोभायमान भगवान विष्णु नारायण का शुभ दर्शन हुआ और उनकी नाभि से उदित महापद्म के ऊपर शोभायमान चतुर्मुख भगवान श्री ब्रह्मा जी का शुभ दर्शन प्राप्त हुआ तथा उस महाजल भाग में शिखर के समान शोभायमान पृथ्वी के उस परम शांति महातपो भूमि में योगासनासीन भगवान श्री महेश्वर सदाशिव योग पूर्ण समाधि पूर्ण तपस्या में विराजमान दिखाई दिए। भगवान श्री शंभु ने योग महानिद्रा में प्रत्यक्ष देखा कि ब्रह्म के प्रत्येक कार्यों में शक्ति ही सर्वप्रधान है। शक्ति से संयुक्त होकर ही महाप्रभु परब्रह्म प्रमुख सृष्टि का नवसृजन करते हैं। सर्वत्र ही महाप्रभु परात्पर परब्रह्म परमेश्वर महाप्रभु श्री Satyanarayan जी और योग निद्रा स्वरूपा प्रकृति महायोग माया महाशक्ति श्री महालक्ष्मी जी ही सर्वप्रधान है।
सर्वसृष्टा है, सर्वेश्वर है, अलौकिक है, योग गम्मेश्वर है, महाअध्यात्म वेदांत सांख्य योगमय महायोगेश्वर है। ऐसा विचार करते हुए वे भगवान श्री शंभु उन महाप्रभु और महाशक्ति को नतमस्तक होकर प्रणाम करने लगे। इति श्री सत्यनारायण योग कथायां तृतीयोऽध्यायः संपूर्णम्। जय श्री राम, जय हनुमान।